Hello students, this is Dr. Kumud Jain, Assistant Professor, GLC Bikaner. Company law को कंटिन्यू करते हुए जो नेक्स्ट वीडियो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यह इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें एक short note ultra vires, doctrine of ultra vires का भी बन सकता है और उद्देश्य खंड यानी कि जो Object Clause है उस पर बड़ा क्वेश्चन बन सकता है। यदि क्वेश्चन स्टार्ट करें तो इसका जो थर्ड क्लॉज है that is the objective clause. Continue कर रहे हैं memorandum of association, the contents of the memorandum association, सीमा नियम। The third clause, objective clause, is the most important clause in memorandum. As per section 4(1)(c, यानी कि धारा चार एक C of the Companies Act, the objects for which the company is proposed to be incorporated and any matter considered necessary in furtherance thereof. Company अधिनियम की धारा चार क से घ के अधीन उद्देश्य खंड सीमा नियम का सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें कंपनी के कार्य क्षेत्र और उद्देश्य का उल्लेख रहता है। उद्देश्य खंड फिर क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वह एक अधिकार क्षेत्र को निर्धारित करता है और इसमें निर्धारित सीमा के बाहर कोई कार्य कंपनी नहीं कर सकती है। जो उद्देश्य है वह निर्धारित कर निर्धारित होते समय कंपनी को दो बातों की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए। क्या देना चाहिए? कि एक तो उद्देश्य खंड में ऐसी कोई बात नहीं हो जो अनैतिक हो अथवा विधि के विरुद्ध हो, और दूसरा क्या होना चाहिए कि उद्देश्य खंड द्वारा कंपनी का कोई ऐसा कार्य करने के लिए अधिकृत उसे कंपनी को नहीं किया जाना चाहिए जो कि कंपनी के अधि कंपनी अधिनियम के उपबंधों का उल्लंघन करती हो। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि देखिए, देखा जाए तो जो उद्देश्य खंड है उसे पढ़कर जो भारी व्यक्ति है वह कंपनी में पैसा लगाता है। तो यदि उद्देश्य खंड में किसी भी प्रकार से इधर-उधर की कोई बात लिखी रहती है या अनैतिक कार्य होता है तो वह अपना पैसा लगाते वक्त उसे सोचना पड़ सकता है। तो उद्देश्य खंड बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ये जो केस है एक और इम्पोर्टेंट केस है, A Lakshman Swami Mudaliar versus Life Insurance Corporation of India. इसमें क्या क्या अभी निर्धारित किया? उच्चतम न्यायालय द्वारा ये एक प्रथम महत्वपूर्ण बात था और ये जो केस है ये 1963 का है।
देखिए कहीं कहीं कभी कभी, क्योंकि अब अपन सेकेंड ईयर का जो स्टूडेंट है उसे कभी कभी जो केसेस हैं उसका जो निर्णित वाद है उसमें कभी कभी जो किस सन में ये वाद निर्णित किया गया लिख देना चाहिए, एग्जाम में अच्छा लगता है। फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में थोड़ा अंतर हो जाना चाहिए। इस वाद में न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि कंपनी अपने ऐसे सभी उद्देश्यों को कार्यान्वित करने के लिए सक्षम है जिनका उल्लेख उद्देश्य खंड में किया गया है, परंतु वह इंपॉर्टेंट लाइन, उद्देश्य खंड में यदि कंपनी में कुछ लिख दिया गया है तो उसके बाद वह इनके बाहर कार्य नहीं कर सकती है, उद्देश्य खंड से परे कार्य नहीं किया जा सकता है। अब देखिए कभी-कभी ये भी होना चाहिए, क्योंकि अब 20-13 का अधिनियम है तो 56 की यदि बात थोड़ी सी लिख दी जाए तो ये माना जाता है, एग्जामिनर ये देखता है कि इसने थोड़ा अच्छा पढ़ा है। कंपनी अधिनियम 1956 के अंतर्गत कंपनी को अपने उद्देश्य खंड को तीन भागों में दर्शाना आवश्यक था। तीन भाग क्या थे? मुख्य उद्देश्य, अन्य उद्देश्य और वह राज्य जिनके प्रति उद्देश्य कहा जाता था। परंतु जो वर्गीकरण अब नया जो अधिनियम है कंपनी अधिनियम 2013, इस वर्गीकरण को विलोपित कर दिया गया है और उद्देश्य खंड में केवल दो बातें दर्शानी होती है। पहला क्या है? वह मूल उद्देश्य जिसके लिए कंपनी का निगमन किया गया है, मेन ऑब्जेक्ट कॉल। उक्त मूल उद्देश्य को, सेकंड क्या हो जाएगा, उक्त मूल उद्देश्य को आगे बढ़ाने के लिए यदि और की, कुछ किया जाना है तो उस बात का उल्लेख है, यानी कि एंसिलरी। अब क्योंकि बड़ा क्वेश्चन है तो इसमें आगे पॉइंट और क्या हो सकता है, ये तो इंट्रोडक्शन हो गया। उद्देश्य खंड की उपयोगिता यानी कि object clause, utility of object clause. वो कंपनी के सीमा नियम में उद्देश्य खंड के दो मुख्य प्रयोजन हो सकते हैं, क्योंकि विधिक दृष्टि से ये बताना है। विधिक दृष्टि से कंपनी एक विधिक दृष्टि से कंपनी एक वैधानिक व्यक्ति होने के कारण स्वयं के नाम पर संपत्ति धारण कर सकती है, परंतु कंपनी की अंश पूंजी के वास्तविक स्वामी तो उसके अंशधारी उसके अंशधारी गण ही होते हैं। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो गया। अब उद्देश्य खंड की उपयोगिता और अगर पढ़ें तो क्या हो सकता है, परंतु कंपनी की अंश भूमि, देखिए ये ध्यान रखें, अंश पूंजी के वास्तविक स्वामी तो उसके अंशधारी गण ही होते हैं। अतः जिन व्यक्तियों ने कंपनी की पूंजी का विनियोग किया है वह स्वाभाविकतः यह आशा करते हैं कि उनके, उन्हें कंपनी के मुख्य उद्देश्यों तथा कार्यों की पूरी जानकारी मिलती रहे। इस प्रकार से यह उद्देश्य खंड कंप्लीट हुआ। अब ये जो डॉक्ट्रिन ऑफ वायरस है, यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ अल्ट्रा वायरस, ये नेक्स्ट वीडियो में अधिकारिता का, अधिकारातीत का जो सिद्धांत है, यह एक और बार जो नेक्स्ट वीडियो है उसे उसमें आपको समझा दिया जाएगा। Thank you so much, take care and be safe at home.